Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम एक Unseen Passage का सॉल्यूशन करेंगे। तो यह Unseen Passage है class 10th के स्टूडेंट्स के लिए और लास्ट ईयर के एग्ज़ाम में ये पूछा जा चुका है। तो देखिए क्वेश्चन है, read the following passage carefully, इसको केयरफुली पढ़ना है and choose the correct option to answer the questions that follow. तो देखिए इससे संबंधित क्वेश्चन दिए गए हैं और करेक्ट ऑप्शन हमें चूज़ करना है केवल। तो पहले जो पैटर्न होता था, क्वेश्चन आते थे, आंसर देना पड़ता था, और अभी जो पैटर्न है ये है, इसको रीड करके और जो क्वेश्चन है उनके आंसर दिए गए हैं, चार ऑप्शन हैं और सही जो आंसर है उस पर टिक लगाना है। तो देखिए पहले हम इसका हिंदी अर्थ लगाएंगे। अगर हम हिंदी अर्थ लगा लेते हैं तो इससे क्या होता है, बिल्कुल करेक्ट समझ में आ जाता है कि किस क्वेश्चन का क्या मतलब है और हम सही ऑप्शन चूज़ कर पाते हैं। देखिए वर्क एक्सपेंड, वर्क मीन्स काम, एक्सपेंड यानी कि विस्तार होता है, काम का विस्तार होता है, सो एज ताकि, to fill the time available मतलब जो टाइम उपलब्ध है, समय उपलब्ध है, उसको पूरा किया जा सके, फॉर इट्स कंप्लीशन। तो देखिए जो टाइम है उसको भरा जा सके इसको पूरा करने के लिए, यानी कि काम का विस्तार इसलिए ही होता है ताकि एक समय में उसको पूरा किया जा सके। The general recognition of this fact is shown in the proverbial phrase. अब देखिए जनरल रिकग्निशन मीन्स होता है सामान्य मान्यता। Of this fact, the general recognition of this fact, इस तथ्य की सामान्य मान्यता इज शोन दिखाई गई है in the proverbial phrase. Proverbial means होता है कहावती, फ्रेज यानी कि वाक्यांश। तो एक कहावती वाक्यांश में इसकी मान्यता, सामान्य मान्यता बताई गई है। कैसे? It is the busiest man who has, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, इसको आपको अच्छे से समझना है। देखिए क्या बताया गया इसमें, it is the busiest man who has time to spare. देखिए it is the busiest man, सबसे जो बिजी आदमी होता है, व्यस्त आदमी, who has time to spare, जिसके पास स्पेयर यानी कि खाली समय हो, जो खाली समय वाले व्यक्ति होते हैं वो सबसे ज़्यादा बिजी होते हैं। दस इस प्रकार से। अब देखिए एक एग्जाम्पल भी दिया गया है। An elderly lady, elderly lady यानी कि बड़ी उम्र की कोई भी महिला, एट लीजर खाली समय में, कैन स्पेंड गुजार सकती है द इंटायर डे यानी कि संपूर्ण दिन, राइटिंग लिखते हुए अ पोस्ट कार्ड यानी कि पोस्ट कार्ड लिखते हुए। तो देखिए इस प्रकार से एक जो एल्डरली लेडी है, बड़ी उम्र की लेडी, वो खाली समय को पोस्ट कार्ड लिखते हुए बिता सकती है, यानी कि पूरा समय बिता देगी केवल पोस्ट कार्ड लिखते हुए, टू हर नीस अपनी भतीजी के लिए। तो अपनी भतीजे के लिए, अपनी भतीजी के लिए एक एल्डरली लेडी यानी कि बड़ी उम्र की महिला खाली समय में पोस्ट कार्ड लिखते हुए पूरा दिन बिता सकती है, यानी कि इतना टाइम वेस्ट करती है वो। An hour will be spent in finding the post card. अब देखिए वो किस प्रकार से समय को बर्बाद करेगी। एन आवर एक घंटा will be spent खर्च हो जाएगा in finding the post card, post card find करने में, ढूँढने में एक घंटा लगेगा। अनदर हंटिंग फॉर स्पेक्टिकल्स मतलब दूसरा जो समय जाएगा, समय की हंटिंग होगी, समय का शिकार होगा, वो होगा स्पेक्टिकल्स यानी कि चश्मा के लिए। और हाफ एन आवर यानी कि आधा घंटा टू सर्च फॉर तलाशने के लिए द एड्रेस, आधा घंटा लगेगा एड्रेस यानी कि पता तलाशने के लिए। An hour and a quarter, तो एन मतलब सवा घंटा, क्वार्टर मतलब पंद्रह मिनट जो होते हैं उसे बोलते हैं आ क्वार्टर। तो एन आवर एक घंटा और and an hour and a quarter पूरे का मतलब सवा घंटा, यानी कि एक घंटा पंद्रह minute. In composition, composition means समायोजित करना, संयोजित करना, इन सभी चीज़ों को एक इकट्ठा करने के लिए। एंड ट्वेंटी मिनट्स और बीस मिनट इन डिसाइडिंग, ये डिस और बीस मिनट जाएँगे ये डिसाइड करने में, ये तय करने में whether or not to take an umbrella की जो छाता है उसको लिया जाए कि ना लिया जाए, यानी कि छाता ले जाया जाए कि ना ले जाया जाए, ये डिसाइड करने में बीस मिनट जाएँगे। When going to the pillar box in the next street, जब वो, वो एल्डरली लेडी जो हैं वो जब अगली गली में नेक्स्ट स्ट्रीट में जब पिलर बॉक्स के पास जाएँगी, पिलर बॉक्स का मतलब है डाक का डिब्बा, वहाँ पर जाएँगी तो ये डिसाइड करने में बीस मिनट जाएँगे कि वो अम्ब्रेला जो है वो छाता ले जाएँ कि ना ले जाएँ।
इसलिए कहा गया कि जो खाली व्यक्ति होता है वो सबसे ज़्यादा बिजी रहता है, फालतू टाइम वेस्ट करता है वो। द टोटल एफर्ट, पूरा प्रयास, that would occupy, occupy means ग्रहण करना, a busy man for three minutes. तो देखिए पूरा प्रयास जो एक बिजी मैन जो होता है, एक व्यस्त व्यक्ति जो होता है, उसके लिए तीन मिनट लगते जिस काम को करने के लिए, केवल तीन मिनट का समय लगता। ऑल टोल्ड मतलब सब बताते हैं, सबने, सबके द्वारा बताया जाता है। May in this fashion leave, मतलब इस काम में लीव मीन्स छोड़ देना। अनदर पर्सन जो दूसरा व्यक्ति है, दूसरा व्यक्ति कौन, जो खाली रहता है बहुत ज़्यादा, वो क्या करेगा, कंप्लीटली एग्जॉस्टेड, एग्जॉस्टेड कंप्लीटली पूरी, पूरी तरह से, एग्जॉस्टेड मीन्स थक जाएगा, थका, थका हुआ होगा। आफ्टर अ डे, एक दिन के, डाउट संदेह, एंजाइटी चिंता, एंड टॉयल और परिश्रम के बाद। यानी कि जो दूसरा व्यक्ति है जो आलसी है, जो फ्री रहता है, वो क्या करेगा, एक दिन में बहुत सारे डाउट होंगे उसके मन में, चिंता भी होगी और बहुत सारा काम कर, करेगा और उसके बाद वो काम कर पाएगा। लेकिन जो, जो बिजी मैन होता है उसको केवल तीन मिनट लगेंगे उस काम को करने में। देखो यहाँ पर एक, एक बात ये भी कही जाती है कि जो व्यस्त जो व्यक्ति होता है, जो व्यक्ति, जो लोग काम करते रहते हैं, उन्हीं को हमें कोई काम सौंपना चाहिए करने के लिए, क्योंकि वो काम कर रहे हैं तो उन्हें काम करने का एक्सपीरियंस है, वो आपका काम जल्दी कर देंगे। लेकिन जो फ्री व्यक्ति है, अगर आप सोचो कि वो व्यक्ति आपका काम जल्दी कर देगा तो वो बिल्कुल नहीं करेगा, क्योंकि उसे फ्री रहने की आदत है। इसी से संबंधित पहला क्वेश्चन है, who is the person, person likely to take more time, मतलब ऐसा कौन पर्सन है जो ज़्यादा टाइम लेता है टू डू वर्क, काम करने को, तो कौन व्यक्ति है? बिजी मैन, व्यस्त व्यक्ति। बिजी मैन के बारे में बोला गया है कि बिजी मैन को तीन मिनट लगेंगे एक काम को करने में, बल्कि जो अ मैन ऑफ लीजर है, लीजर मीन्स होता है जो आलसी व्यक्ति है, खाली समय का व्यक्ति है, वो ज़्यादा समय लेगा। तो ये आंसर होगा, इसका बी ऑप्शन सही है। दूसरा देखते हैं, what does the expression pillar, pillar box stand for. Pillar box जो वर्ड दिया गया है इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब है a box attached to the pillar. एक बॉक्स होता है मेल बॉक्स, जो कि पिलर से अटैच रहता है, जुड़ा हुआ रहता है। पिलर यानी कि खंबा।
तीसरा देखते हैं, Which word in the passage is is opposite to the word idle? Idle means सुस्त, यानी कि जो लेजी व्यक्ति होता है उसका अपोजिट क्या है? तो उसका अपोजिट क्या है? बिजी। सुस्त का मतलब जो पड़ा रहता है, कोई काम नहीं करता है, और बिजी मतलब जो व्यस्त होता है। तो इसके तीन क्वेश्चन ही थे इसमें, ये ऑप्शन डी वाला है। तो इस तरीके से ये पैसेज कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।